अच्छ तक मैं हूँ गौरफ सावंत अविनाशी काशी को आज मिली एक नई दिव्य औभव्य पहचान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज काशी विश्वनात धाम कोरिडोर का लोकार पड़ किया इस मौके पर प्रधान मंत्री ने कहा कि तलवार के दम पर सभेता वदलने की कोशिश हुई उन्होंने ये भी कहा कि अगर औरंगजेब आता है तो शिवाजी भी उट खड़े होते है इससे पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बाबा विश्वनात के मंत्रो चारण के साथ पूजा अर्चना भी की जलाभिशेख किया और इससे पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मा गंगा में डुपकी लगाई की सूर्य की अराधना की प्रधानमंत्री खुद गंगा जल लेकर नए कोरिडोर पर के रास्ते चलकर काशी विश्वनात मंदिर के गर्ब ग्रेह पहुंचे जहां जलाभिशेक हुआ शिला पटका अनावरण और श्री काशी विश्वदात धाम आप यहां जब आएंगे तो केवल आस्था के ही दर्शन होंगे ऐसा नहीं है आपको यहां अपने अतीत के गर्वरव का एहसास भी होगा कैसे प्राचिंता और नमिंता एक साथ सजीव हो रही है कैसे पुरातन की प्रेनाएं भविश्य को दिशा दे रही है इसके साक्षा दर्शम विश्वनात धाम परिसर में हम कर रहे हैं कुछ लोग कुछ ऐसे लोग भी थे जो बनारस के लोगों पर संदेह करते थे कैसे होगा होगा ही नहीं यहां तो ऐसे ही चलता है थोड़ी बहुत राजनीती थी थोड़ा बहुत कुछ लोगों का निजी स्वार्त इसलिए बनारस पर आरोप लगाए जा रहे थे लेकिन काशी तो काशी है काशी तो अभी नाशी है काशी में एक ही सरकार है और यह सीधी तस्वीर इस समय हम आपको दिखा रहे है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ उसी काशी कॉरिडोर में पहले केबल तीन हजार वर्ग फीट का था प्रधान मंत्री ने खुद इस बात का जिक्र किया और अब पाँच लाख वर्ग फीट का ये काशी कॉरिडोर बन कर तैयार है आज इसका लोकारपड हुआ और प्रधान मंत्री अब इसी को इसी का निरीक्षण कर रहे है अहिल्याबाई होलकर महरानी अहिल्याबाई होलकर की एक भव्य प्रतिमा भी यहां लगाई गई है क्योंकि हिंदू मंदिरों का धर्मस्थलों का जीरुन धार जिस तरह से महरानी अहिल्याबाई होलकर ने किया उनकी एक प्रतिमा यहां लगाई भी गई है और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इसका जिक्र किया उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री ने भी इसका जिक्र कि उसमें भी इसका जिक्र है कि 1778 में महरानी अहिल्याबाई होलकर ने किस तरह से इसका पुनर निर्मान किया, जीरुनो धार किया और फिर महराजा रणजीत सिंग ने किस तरह से स्वण मंदिट शिकर काशी विश्वनाद, बाबा विश्वनाद के मंदिर का जो उन्होंने स्वण मंदिट कई मन सोना उसके लिए आया इसका दिक्र भी प्रधान मंतरी ने किया अब उसी कॉरिडोर में प्रधानमंत्री उसका निरीक्षण कर रहे हैं एक बड़ी बात प्रधानमंत्री ने की उन्होंने तीन अपील की देखे ये पाँच लाख वर्ग फीट प्रधानमंत्री ने इसका सपना जो देखा था कि मा गंगा के तट से सीधा बाबा विश्वनात के मंदिर दर्शन के लिए श्रद्धालू आ सके ये उनका सपना था जिसको अब साकार किया गया है इस काशी विश्वनात कॉरिडोर के जरिये घाट पर नदी से या नाव से आप सीधा जेटी पर आईए घाट पर आईए और घाट से गंगा जल को लेते लेते और इसमें तीन हमारे रिपोर्टर हमारे साथ जोड़ रहे हैं मेरी सहयोगी श्वेता सिंग हमारे साथ जोड़ रही है हिमान्शु मिश्रा जोड़ रहे है कुमार अभिशेक हमारे साथ जोड़ रहे है और श्वेता महज तीन साल में ये तिस तस्वीरा हम देख रहे हैं श्वेता इस समय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के और उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनात की 5 लाग वर्ग फीट का काशी विश्वनात कॉरिडोर तो जो सपना देखा गया था क्योटो की तरह काशी को प्राचीन भी रहे और नवीन भी हो ऐसा हो रहा है श्वेता लोग मान रहें कि ऐसा हो रहा है गौरव अगर आप मेरे पीछे देख रहे हैं और आपको फेरी नजर आ रही है उसके साथ वो सेक्योरिटी पेट्रोल बहुत सारी नजर आ रही है उसे देखकर आप समझ जाएंगे कि यहीं पर प्रधान मंत्री उतरे हैं और यहीं से वो आगे काशी विश्वनात कोरिडोर में उन्होंने प्रवेश किया है और उसके बाद भीतर वो ऐसे भ्रमन कर रहे हैं उसे जैसे एक एक चीज़ का निरीक्षन कर रहे हैं चुकि उनकी ही सोच के साथ उसका विस्तार हुआ था क्या-क्या चीज़ें वहाँ पर लगाई जाएं क्या-क्या किस तरीके से पूरा प्रांगन हो जहां पर छोटे-छोटे मंदिर हो उसमें अलग-अलग मूर्तियों की प्रतिमाओं की प्रतिष्ठा की जाए जो उस समूचे क्षेतर से निकली दी तो सारी चीज़ों को चुक जो कुछ किया है उसको लेकर वो संतुष्टी भी है लोकारपन समूचे विश्व के लिए हो गया है और बाबा विश्वनात यानि विश्व के नात वैसी ही यानि कि केवल काशी नहीं बलकि समूचे विश्व को समर्पन इसका होना था समूचे विश्व को इससे समर्पित करना था तो उसका प्रारंब हो गया है और अब जब भक्त स्वयम अगर ललिता घाट पर यहां पीछे उतर कर और वो भीतर तक जा पाएंगे मतलब गंगाजी में डुबकी लगाई उठाई ध्रिश्टी सामने स्रिश्टी क्योंकि स्रिश्टी पालक जो है महादेव महापर सामने नजर आ जाते हैं दूर से चम्चमाता हुआ वो स्वन्ण से मढ़ा हुआ शिखर नजर आ जाता है अलौकिक द्रिश्च है और अगर हर जन्मान सामान ने हर व्यक्ति इसे देख सके तो इससे बेटर क्या हो सकता है तो सीधे तोर पर बाबा विश्वनात की नगरी में अगर बाबा विश्वनात के इस धाम को इस स्वरूप में समर्पित किया जा रहा है लोगों को तो उसके पीछे कि उनकी सोच लोगों तक भी लोगों से भी हम जो बाचीत कर रहे थे अब तक उसमें यही बात निकल कर आ रही है कि हर एक व्यक्ति मान रहा है कि आलो कि बहुत संक्षेप में एक दो लोगों से मैं जरूर पूछ लूँगी इसके बारे में जी आप गायक हैं जी क्या आज का द्रिश्य देखकर मन में आ रहा हैं बहुत अच्छा लग रहा है और यह से लगा कि पुराना प्राचीन जो अमरा पना की बंबंबं बोला है का से बंबंबं बोला है क्या से पूरा करने के लिए मैं बीचु का स्टुडेंट बनने वाला हूं बस इसलिए कि मोधी जहां के सांसत बने है हर हर मोधी घर घर मोधी अब यह देखके इतना अच्छा लग रहा है कि मैं आपको क्या बता हूं एक कभिता मुझे याद आ रही है यह वो धर्ती है जहां बिश्चुनात रहते हैं और घाट गंगा के हजारों कथाएं कहते हैं देव दीपा वली की स्थान निराली है यहां अवद की साम है तो सुब और पर आप लोगों के भावनाओं को सुनकर ही समझ सकते हैं मैं यह मांती हूं कि इसमें सब काशी वासी नहीं है लेकिन केवल काशी को तो इससे समर्पित किया नहीं गया था हम इस बात का जिक्र हम करी रहे थे कि काशी के नजर से यानि काशी में भले ही स्थापित है बा आरे साते हैं मांशू आप आप भी आपके साथ भी बहुत से लोग हैं वो इस क्या वो भी से मानते कि आलो के खे क्यों प्रधान मंत्री ने कहीं कहा कि आत्मे निर्भर हम होना भूल गए थे एक ऐसा कालखंड आया जिसमें घुलामी थी और उसमें हम स्रिजन करना भूल गए क्या वो आत्म विश्वास लोट रहा है मंशू देखें गौरव गौरव जो बात प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहीं और उसके बाद मैं आप चीज आपको एक चीज बता सकता हूं कि मेरे साथ वो लोग हैं जिन लोगों ने इस काशी कोरिडोर को बनाने में बहुत अब बड़ी भूमी का रिभाई और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अजुमसब के साथ खाना खाया राका और अघृत तो कि रहने वाले ओड़ा मंत्री आज आका साथ चाहि Verb तो उमीद थी आपको आपको आज this I am over I am also drink I am basant ind vielen हैं कि ब्रदान मंत스री के साथ खाणा करा आप अपने दो साथ यहाइक ह brat little कि इसके बाद आपने खाना कौए आज प्रदान मंत्री जी के साथ वहabeth कुछ घॉय अपने सपने में पिए नहीं सोचा था कि मंत्री जी के साथ खाना खाये कितने दिन काम कर आपने दो साल लगा तार काम करा और उसके बाद आपने खाना काया आज प्रदाथ मंत्री जी के साथ बहुत 교प अपने सपने भी तक विसके नहीं सोचा था आपका प्रधान मंत्री के साथ अब भोजन कर रहें थे कैसा लग रहा था अब अच्छा लग रहा था अम लोग तो गौरव यह वो लोग है जिनोंने काशी कोरीडोर को बनाया दो साल लगातार काम किया लेकिन इन लोगों के साथ प्रधान मन्तरी नरैंदर मोधी ने आज काशी कोरीडोर का उठाटन करने के बाद भोज़न किया और यह लोग कहरें इनको कोई उम्मीद नहीं थी कि वो कभी प्रधान मंत्री के साथ बैट कर एक टेबल पे खाना खाएंगे आप वो वीजुल्स देखिए वो तस्वीरे देखिए वो बहुत ही अध्भुत है और ऐसी तस्वीर जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मजदूर बैट के खाना खाएं तो आप सोच सकत आप निर्भर बनिये लोकल के लिए वोकल बनिये एक नया इतिहास बन रहा है यह कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्वेता मेरे साथ है कुमार अभिशेक हमारे साथ जुड़ रहे हैं कुमार अभिशेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिन जो शिल्पकार है जो वहाँ पर कर्म योगी है उनके साथ बैटके तस्वीर खिचाई अपना उनके लिए जो एक कुरसी लाई गई थी उसको हटा दिया साथ बैटके खाना खाया संदेश बड़ा दे रहे थे प्रधान मंत्री लगातार और जैसा अभी हिमानशू बात कर रहे है कि कोई कृष्णा लाल है तो कोई अन्वर खान है कोई मुहमद अजीज है सभी मिलकर एक नए भारत का निर्माण कर रहे है बिलकुल गौरव जुस तरीके के दृष्ण हमने आज देखे और पूरी देश पूरे देश ने देखा कि किस तरीके का आज भब्बे और दिव आयोजन रहा क्योंकि ये पूरा का पूरा जो कॉरिडोर था इसके खुलने का इंतजार सबको था पहले मैं आपको दृष्ण दिखा देता हूँ कुछ पलों के बाद कुछ देर के बाद प्रधानमंत्री आएंगे क्रूज पे दोबारा से सवार होंगे और फिर गंगा की आत्रा करते हुए वो रविदास घाट तक जाएंगे तो पूरी तैयारी यहाँ पर इस वक्त आपको दिख रही है कि प्रधानमंत्री इस वक्त अलोकन कर रहे हैं यह जो काशी कॉरिडोर है मुख्यमंत्री साथ में है लेकिन लोग यहाँ पर बड़ी तादाद में दिखाई दे रहे हैं मैं आपको दिखाऊं तो बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री आएंगे और जिस वक्त वो आये तो उन्होंने लोगों का अभिवादन किया और काफी देर तक अपने दोनों हाथ उठा कर उन्होंने लोगों का अभिवादन लिया था लोग यहां इस बात के इंतजार में हैं कि वो फिर दो इसके मायने बहुत निकाले जाएंगे यहीं कहा है कि जब जब और अंग जब आया जी तो शिवाजी भी उठ खड़े हुए इसके भी धेरो मायने आने वाले समय में निकाले जाएंगे गौरव। लेकrem हमारे साथ इस वक्तक लोग हैं काशी के लोग हैं सबसेंonstय 1 पूछते हैं आपि toys यह हैं दिलिदी से आए हैं आप लोग कहां से हैं जाये पिर यह बताए कैसा लगा आयो जन और आप लोगं हमा तो हम फिर दो दीन के लिए और रुगे यह आप रहे तो क्या फरKति मिर्जापुर में तो विकास हुआ यह ही आज क का है 최डी में देखते देखते हम लोगं यहां काशी पे तो और यह अद्भूत नजारा दिख रहा है यहां पर श्वेता एक और बड़ी बात जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की वो यह कि अगर काशी का कॉरिडूर बन रहा है तो पक्के घर भी बन रहे है गरीबों के लिए अयोध्या में दिव्य भव्य राममंदिर बन रहा है तो हर जिले में मेडिकल कॉलिज भी बन रहा है और ये नए भारत की एक नई शक्ति और उर्जा का क्या संकेत दे रहे थे प्रधानमंत्री गंगा के तट पर बैटकर गौरव में यही कह सकती हूँ कि मानो तो यह गंगा जल है ना मानो तो बहता पानी उसी तरीके से मानों तो केवल धर्म के लिए किया जा रहा है किसी दूसरे धर्म के खिलाफ किया जा रहा है लेकिन एक नजर ये से देखिए तो ये संस्कृती का स्वाभिमान भी है जिसका पुनर निर्मान हो रहा है अगर विंदेवासिनी कॉरिडोर की बात कर रहे हैं मिर्जापूर से आए हुए लोग तो समझे कि काशी विश्वनात कॉरिडोर लोगों के स्वाभिमान से उनके संसकार से, उनकी संस्कृती से, उनकी परंपराओं से ब्राचीन तम परंपराओं से जुड़ा हुआ है और इसी लिए लोग इसका अभास भी कर रहे है अब वारण असी में क्या केवल एक कॉरिडोर बना है क्या केवल जो गलियां जिनको तंग कहा जाता था वहाँ चौड़ी करण हुआ है या और भी चीज़े हुई है काशी के कितने लोग हैं आप में से काशी के हैं आप लोग काशी में क्या हुआ है, काम हुआ है बहुत ज़्यादा काम हुआ है और पहले तो सबसे पहले चीज़ी है कि जब हमारे पास कोई विवस्थाई नहीं ते आसे 5-6-7 साल पेछे जाएंगे तो लाइट नहीं मिलती थी हमें लाइट मिलती है अब बिल्कुल 24 आवर से 24 गंटा में 24 गंटे 24 गंटे पूरा विकास हुआ है रोटोट सब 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 विकास आपके हिसाब से क्या क्या हुआ है कासी में नहीं प्रदेश विकास हुआ है लेकिन खास कर से जब आदाड़ी पदान मंतरी जी यहां से चुनाओ लड़े तो उसके बाद लोगों न सोचा कि चलिए अब भला हो गाई कुछ लोगों का रहें बहुत से देखें यह भी आएंगे चले जाएंगे लेकिन जिस हिसाफ से काम सुरू हुआ तो काम अभी तक चल रहा है और गती से आगे बढ़ रहा है का सी ठीक हो रही है सड़के भी धीरे-धीरे ठीक हो ने इसके पहले बनारस की सबसे वेड़ी समझाती ट्रैफिक की आपको लग रहे कि क्या जो प्राचीन धाचा है शहर का क्या वो बाधित हुआ है या फिर उस लावा दिया यह बहुत अच्छी बात है और बनारस के लिए बहुत अच्छी बात है और इससे बनारस की जंता को बहुत सुलियत मिलेगी और लोगों को आगे बढ़ने का एक जरिया मिलेगा तीन मुद्दे थे बिजली पानी सड़क यह तीनों मुद्दे अब खतम हो पहले जब कॉरिडोर में जब हाथ लगा था तीन साल पहले जब मोदी जी आये तो उसमें भगवती के मंदिर बनना होगा था बहुत दिल खोल करके सब लोगों ने मतलब उनको आशिरवाद आज उनीका है उनीका यह है यह शहर है उनका हमारा यहां कैसी कानून विवस्था सब कह रहें कि सब कुछ ठीक ठाक है सारी सुरक्षा विवस्था बहुत ही अच्छे तो बच्चे तक तो मोदी जी के फैन है यह मैं मैं नेपाल का रहने वो पूरे बीश्व में है और नेपाल के लोग अभी निपाल गया ता है कब 10 दिन पहले नेपाल के लोग अपने सुना की जो चीजें यहां पर लोग कह रहे हैं और यह आम जंता है जो काशी की रहने वाले लोग है जो ये कह रहे हैं कि बिजली सड़क पानी आमतोर पर चुनाव का मुद्दा होते हैं लेकिन बिजली भी मिल गई सड़क भी बन रही है और पानी भी है बाकी जो चीजें है वो उसी क्रम में आगे बढ़ेंगी तो एक बात मैंने गौरव कही थी जो मैं यहाँ पर दोहराना जा रहा है कि किस तरीके से ऐसा विकास हो सकता है जो शायद एक मॉडल भी हो कि आध्यात्मिक नगरी निकल कर एक विकास का मॉडल बन रही हो अच्छा श्वेता 2014 से पहले की काशी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का वो सपना की क्योटो की तर्ज पर काशी को बनाया जाए कि पुराना जितनी भी उसकी प्राचीन सभिता संस्कृति को संजोए है उसको हम रखे लेकिन एक आधुनिक शहर हो 21 सदी का शहर हो क्या उस दिशा में काशी आगे बढ़ रही है यह लोगों के मन से ही यह सवाल जानना जरूरी है और मुझे तो लगता है कि यह समय बीता कि हम कहें क्योटो जैसी काशी बनेगी मुझे लगता है कि अब विश्व के शहर यह कहें कि हम काशी की तरह बनेगे क्या उस दौर में हम सकते हैं जब यह कहें दूसरे शहर के हम काशी हैं यही पर रहने वाले हम लोग हैं काशी कैसा है रह रहा है दुनिया में मोदी जी ने दिखा दिया काशी है जनता मोधी जी के बहुत साथ है उनको बेफिकिर होके आगे बढ़ना चाहिए लेकिन अभी तक ऐसा development ऐसा development आज तक नहीं हुआ बद 2014 के बाद आप चाहिए रोड बनारस railway station एयरपोर्ट रिंग रोड अपना ये काशी विश्चनाद सबसे बड़ा इंजिनियर्स भी ठक जाते थे कि इम्पॉसिबल था उनके लिए भी लेकिन आद देखी सब्सक्राइब पहने किया जब मोधी लोकारपड करते कि काम का लोकारपड किये थे कभी किसी काम का लोकार कैश्टार का स्रेंटें लेने के लिए रहे हैं चले मतुरा उसके द्हारमी काम के लिए उन्होंने बोला कि काम करवारा रहे हैं हमारे यह इसका मतलब बनाय गया तभी विगड़ा लोग जो कह लेकिन केवल अविनाशी कहकर क्या विकास नहीं किया जाता यह क्या हमेशा एक पुरातन नगरी प्राचीन नगरी कहकर बहुत सारी चीजों को जैसे मैंने नालों को गिरता हुआ देखा है अगर बिहार अगर हम पूर्वांचल का हिस्सा इसे मान ले तो बिहार का भी एक बड़ा हिस्सा उस पूर्वांचल की परिभाशा में जुड़ जाता है और अगर बिहार से आकर कोई यह कह रहा है कि यहां का विकास हो गया तो उसके मन में या कांक्षा भी हो रही होगी कि थोड़ा सा उस शेत्र में भी विस्तार वहां कभी हुआ है इतना चाहिए और मैं वहां पर मैट्टो के कमी है जो सफाई कर में जो सफाई कर नहीं करते थे आज वह अर्ली मॉनिंग आकर करके चले आते पता ही नहीं चलता है कि मारे गल्ली सब कम हो गई लेकिन दो दिन में हम रहे हैं पर बहुत नाजरा दिल फूस हो गया है अच्छा विसनाद मंदिर यहीं पड़े हुए हैं लेकिन अगाल पनी था में हमेशा दर्फन करने आते थे बंबं बोल रहा है काशी ये काशी वासियों का कहना है हमारे साथ और रिपोर्टर्स भी लगातार जुड़ रहे हैं श्वेता हम कुमार अभिशेक से भी बात कर रहे हैं ललिता घाट पर कुमार अभिशेक हैं हिमा हिमांशू कुछ लोग इसमें राजनीती भी तलाशेंगे लेकिन एक जिक्र जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अधितिनात ने किया 1916 का उन्होंने जिक्र किया कि जब महात्मा गांधी काशी हिंदू विश्व विद्याल आये तो उन्होंने ये कहा गंदगी को देखकर सक्री गलियों को देखकर की विदेशी परियाटक आएंगे या लोग आएंगे तो क्या सोचेंगे हम लोगों के बारे में हमारी सभ्यता के बारे में उसका और आज का परिवर्तन है काशी वासी हिवान्शू उस बारे में क्या कह रहे है देखे बिल्कुल एक चीज तो साफ है मेरी लगातार काशी वाशियों से बात हो रही है और गौरव उनका यही काना है कि जिस तरीके से काशी के अंदर विकास हुआ है वो अद्भुत है आविश्वाशनी है अल्पकरन के वो है लेकिन बड़ी चीज यह है कि काशी के लिए जो बात कही जाती है कि काशी जो है वो दिव्य थी और भव्य बनाने का काम जो है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के आने के बाद हुआ है 2014 के बाद हुआ लगातार विकास के कारे हुए हम जब पहले काशी आये करते थे तो आपको यहां पर जो है तारों के जुन्द निज़र आते थे तारी तार निज़र आती थी अब तारे जो है इलेक्रिसिटी वायर जो है वो सभी अंडरग्राउंड कर दी गई है सडके चौड़ी कर दी गई है ट्रैफिक स्मूथ किया गया नहीं तो वारनसी में घुसने पर लोगों को लगता था कि एक जगा से दूसरी जगा जाने में दो किलोमेटर जाने में लोगों को एक से डेड़ घंटे का टाइम भी लग जाता था जो अब 15 से 20 मिनिट लगते हैं लेकिन बड़ी चीज कि जिस तरीके से विकास हो रहा है उसको लेकर काशी के लोग खुश हैं लेकिन चुनावी महल है और जैसे आपने भी कहा कि चुनाव होंगे तो लोग इस पे अपनी राजनेतिक कमेंट्स जरूर करेंगे लगातार अखिले इशादव यही कह रहे हैं और इस महल के अंदर राजनेतिक बयान बाजी देखने को मिलती नजर आएंगी लेकिन काशी के अंदर जिस तरीके का विकास हुआ है शायद काशी के लोगों ने भी इसकी कल्पना नहीं की थी गौरफ और इस समय हम यह तस्वीरे देख रहे हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदित्यनाथ लालिता घाट पर क्रूज शिप की तरफ क्रूज बोट की तरफ आगे बढ़ते हुए जो महां भीड है अभिनंदन करते हुए श्व उस बोट हमारे पीछे और अभी तक जो पूरा बोट ट्राफिक है नदी पर जितनी भी नावे चल रही थी उन सब को रोका गया था कि दशाशमेद घाट से ललिता घाट की तरफ वो नहीं बढ़ने की इजाज़त किसी को थी इसलिए नाओ जो है वो इसी छोर पर अभी र जशारिद हुआ था तब भी हम असी घाट से लेकर यहां देशाशमेद और ललिता घाट तक उनका इंट्रियू करते हुए आये थे उन्होंने हर घाट को लेकर जो उनकी परिकल्पना ती गंगा स्वच्छता को लेकर जो उनकी परिकल्पना थी उन सारी चीज़ों के बार के तौर पर हम इसे गौरफ देख सकते हैं यहाँ पर कि गंगा जी में यहाँ पर बहुत सारे नावें तो हमेशा से चलती रही है वो तुस गंगा जी के दर्शन के लिए और गंगा आरती देखने के लिए कई बार या फिर दूसरे चोर पर जाने के लिए नावें तो यहाँ पर रही है लेकिन क्या इसे एक मार के तौर पर भी जल मार के तौर पर भी प्रयोग किया जा सकता है जो सी प्लेन है उसकी योजना की चर्चा यहां पर है कि क्या ऐसा हो सकता है कि ललिता घाट पर वो लैंड करें और वहां से लोग भीतर जाएं एक हवा से भी एक द्रिश्य देख लिया जाए वो आलोकिक जो काशी विश्वनाद धाम का उचाई से नजर आ सकता है और उस्वन जड़ित शिखर को देखा जा सकता है तो वो सारी और देखिए यह फेरी चल पड़ी है यहां से गौरव प्रधान मंत्री जो अपर डेक में जाकर ही आम तोर पर खड़े ह होते हैं ताकि वो लोगों को वहां से देख सके उनका अभिवादन कर सके स्वीकार उनके जो सेक्योरिटी पिट्रोल बोट्स हैं वो आपको उस फेरी के दोनों तरफ चलते हुए दिख सकती है एक दूसरी लाल फेरी जो तब से दूसरे छोर पर जाकर पाक्त थी वो भी सा स्ट्रोल बोट्स मौजूद हैं और सारे लोग इस प्रतीक्षा में हैं कि क्या प्रधान मंत्री की जो नाव है वह आगे की और बढ़ते बढ़ेगा और यह लोगों को उन्हें उनका अभिवादन करने का मौका मिलेगा घाट पर लोगों की भीड आप देख लिजे दोनों मंत्री का जल काफिला वो जल काफिला जब आगे बढ़ेगा तो जो इस नगरी की सुन्दरता है एक तो गंगा जी यहां उत्तरायन होती है और दूसरा जो गंगा जी के छोर से तट तट से यानि जिन घाटों का पुनर निर्मान भी हुआ है पिछले कुछ समय में घाटों की स्वच्छता पर भी ऐसा नहीं एक सिर्फ घाटों की सुन्दरता से गंगा जल की स्वच्छता निश्चित नहीं होती है लेकिन हाँ यह जरूर निर्धारित होता है कि अगर घाट सुन्दर है अगर वहां पर नाले नहीं खुल रहे हैं तो गंगा जल अपने आप कर रहे हैं कि इधर से जाएंगा कुमार अभिशेक हमारे साहियोगी हमारे साथ जोड़ रहे हैं कुमार अभिशेक दोनों घाटों पर अगल बगल भीड बहुत जबरदस्त प्रधानमंत्री लोगों का अभिनंदन भी कर रहे हैं अभिस्विकार भी कर रहे हैं आप उनके सामने से गुजरता हुआ जा रहा है और प्रधान मंतरी जो इस क्रूज के पहले तल्ले पर वो और मुख्यमंतरी मौजूद है और लगातार उनका जलकाफिला बढ़ रहा है इस घाट पर हजारों की तादाद में लोग गौरव मौजूद हैं और लगातार पूरे घाट पर अभिवादन कर रहे हैं और प्रधान मंतरी भी इस पूरे गंगा किनारे जो इतने घाट बने हैं वहां लोगों का अभिवादन स्विकार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं तो यह दूसरी दफाम लोग ऐसा देख रहे हैं जब प्रधान मंतरी क्रूज पर सवार हैं और होते हुए वो सीधा रविदास घाट को जाएगा लेकिन प्रधान मंतरी को यहां से रविदास घाट जहां उन्हें जाना है तक्रीबन 15 मिनट 10-15 मिनट का वक्त लगेगा और पूरे रास्ते में या कहले पूरे तमाम घाटों पर लोग मौजूद हैं हम जहां पर मौजू से वो लोटेंगे तक्रीबन साड़े साथ बजे जब वो यहां की आरती देखेंगे दशासों में घाट की और उसके बाद वहां पर उनके साथ बीजेपी के तमाम मुख्यमंतरी देश भर के और उप मुख्यमंतरी मौजूद होंगे तो आज का इनका लोकारपन का काम प्र हजारों की तादाद में लोग घाटों पर मौजूद हैं और हर घाट पर प्रधान मंतरी का यह अविनंदन चल रहा है